अस्सलाम वालेकुम everyone so in this video we are going to do hyperparathyroidism ठीक है। अब हाइपर पैराथायराइडिज्म में क्या होता है ना कि हमारे पास जो पैराथायराइड हार्मोन है ना उसका लेवल नॉर्मल से ज़्यादा हो गया है, ठीक है। अब हाइपर पैराथायराइडिज्म की हमारे पास तीन टाइप्स होती हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी, ठीक है। अब प्राइमरी में क्या होता है, प्राइमरी में हमारे पास जो हाइपर फंक्शनल हो जाता है थायराइड पैराथायराइड ग्लैंड, ठीक है, किसकी वजह से होता है, या तो हाइपरप्लेजिया की वजह से, या तो एडिनोमा की वजह से, या तो कोई कैंसर हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास इस जो सेकेंडरी होता है उसमें हमारे पास फिजियोलॉजिकल स्टिमुलेशन होती है ग्लैंड की, ठीक है। अल्टीमेटली आपका जो कैल्शियम का लेवल होता है ना किसकी वजह से होता है, हाइपोकैल्सीमिया की वजह से, मतलब कि आपके ब्लड में कैल्शियम का लेवल कम है तो आप कह रहे हो कि ज़्यादा हो जाए, ठीक है। फिर जो टर्शरी है उसमें क्या होता है कि एक प्रोलॉन्ग टाइम से आपका कैल्शियम का लेवल कम है, ठीक है, जिसकी वजह से ओवर स्टिमुलेशन हो गई है ग्लैंड की, अल्टीमेटली आपका जो है वो पहले एडिनोमा या हाइपरप्लेजिया या आपका कैंसर हो जाएगा ग्लैंड में, फिर उसके बाद ही आपका जो है वो हार्मोन का लेवल ज़्यादा होगा, फिर कैल्शियम का लेवल ज़्यादा होगा, ठीक है। अब इसमें कैल्शियम का लेवल जो है प्राइमरी में ज़्यादा होता है, सेकेंडरी में जो है वो नॉर्मल टू रिड्यूस्ड होता है और टर्शरी में हमारे पास इंक्रीज़ होता है, ठीक है। फिर जो फॉस्फेट का लेवल है वो हमारे पास प्राइमरी में कम होता है, सेकेंडरी में ज़्यादा होता है और टर्शरी में हमारे पास जो है वो टर्शरी में मेरे ख्याल से ये कम होता है, ठीक है, I am not sure, लेकिन आप लोग कंफर्म कर लेना, ठीक है। अच्छा जी, फिर इसके बाद हम लोग आते हैं इसके क्लिनिकल फीचर्स पे, ठीक है। अब जो ये क्लिनिकल फीचर्स हैं ना, ये बेसिकली प्राइमरी हाइपर पैराथायराइडिज्म के हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, पॉलीयूरिया, पॉलीडिप्सिया, पॉली इसके अलावा आपका मो मोन्स, क्रोन्स, स्टोन्स वगैरह, रीनल कोलिक्स होते हैं, इसके अलावा आपके रीनल स्टोन्स होते हैं, ठीक है, कंस्टिपेशन होती हैं, पेप्टिक अल्सर्स होते हैं, ठीक है, ये चीज़ें तो प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। लेकिन इसके अलावा पेशेंट जो होता है इसमें आपका नेफ्रोकैल्सिनोसिस वगैरह होता है, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होता है ना कि ऑब्वियसली आपकी बोन की ऑस्टियोक्लास्टिक एक्टिविटी ज़्यादा हो गई है, ठीक है, वो टूट रही है, ठीक है, टूटेगी, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा कि आपका जो है वो टूटने के बाद उसका रिपेयर भी होगा। अब रिपेयर में क्या होता है कि ऑब्वियसली इतना टाइम तो बोन को मिलता नहीं है, तो वो रिपेयर करने के बजाय उधर जो होते हैं ना वो फाइब्रस टिश्यू का डिपोजिशन होना शुरू हो जाती है, जिसको हम कहते हैं ऑस्टियाइटिस फाइब्रोसा सिस्टिका, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास जो डिफरेंट वो होते हैं ना जॉइंट्स होते हैं ना, उसमें जाके ये जो कैल्शियम है उसकी डिपोजिशन होना शुरू हो जाती है, जिसको हम कॉन्ड्रो कैल्सिनोसिस कहते हैं, ठीक है, कॉन्ड्रोकैल्सिनोसिस, ठीक है, जिसकी वजह से पेशेंट जो होता है वो सेकेंडरी आर्थराइटिस के साथ मैनिफेस्ट कर रहा होता है, ठीक है। फिर जब आप स्कल को लेटरल व्यू में देखते हो, ठीक है, तो उसमें आपको पेपर पॉट अपीयरेंस मिल रही होती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास आ, बहुत बदरंग स्कल बना दिया है, ठीक है, लेकिन बस ठीक है, अगर ये हमारे पास स्कल है, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, लेटरल व्यू में जब आप देखोगे तो आपको ऐसे जो काली मिर्च की वो नहीं होती, काली मिर्च की जो वो होता है जिसमें काली मिर्च हम लोग रखते हैं, ठीक है, तो उसकी तरह आपको नज़र आना शुरू हो जाता है पेपर पॉट अपीयरेंस, ठीक है। इसके अलावा ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपीनिया वगैरह भी पेशेंट में हमें नज़र आ रहे होते हैं, ठीक है। अच्छा जी, अब आप हम आते हैं इसके इन्वेस्टिगेशन पे। इन्वेस्टिगेशन में आपने क्या करना होता है, सीरम टी पी टी एच देखते हैं, इसके अलावा आप सीरम कैल्शियम लेवल देखते हो, ठीक है। इसके अलावा बोन को चेक करने के लिए आप जो है वो डेक्सा स्कैन करते हो, ठीक है। और एक जो है हम लोग टेक्नीटियम नाइन्टी नाइन सेस्टामीबी सिंटीग्राफी करते हैं, ठीक है, टेक्नीटियम सेस्टामीबी सिंटीग्राफी, ठीक है, और अल्ट्रासोनोग्राफी भी करते हैं, ठीक है। अच्छा, मैनेजमेंट में क्या करेंगे, ठीक है, मैनेजमेंट में देखो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सर्जिकल रिमूवल करेंगे, ठीक है। सर्जिकल रिमूवल अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आपका एक हर एक ग्लैंड इन्वॉल्व है तो उस ग्लैंड को निकाल देंगे, ठीक है, और उस ग्लैंड को निकालने के लिए हम दस मिनट बाद जो है वो हम लोग पी टी एच का लेवल देख लेंगे, ठीक है। अगर आपका पी टी एच का लेवल जो है वो रिड्यूस्ड हो गया है, ठीक है, मतलब नॉर्मल तक आ गया तो मतलब मतलब कि उसी ग्लैंड में प्रॉब्लम थी, ठीक है। लेकिन अगर नॉर्मल तक नहीं आया तो आप दूसरा ग्लैंड रिमूव करोगे, दूसरा रिमूव करोगे, फिर उस देख उससे देखोगे कि आपका ग्लैंड पी टी एच का लेवल रिड्यूस्ड हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो इस तरह आप करते रहोगे जब तक आपका पी टी एच का लेवल नॉर्मल नहीं आता, ठीक है। ऐसा नहीं, और ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते कि एकदम ही हम चारों ग्लैंड्स निकाल लें, ठीक है। अच्छा, और ये हम लोग तब करते हैं जब कोई पेशेंट सिम्टोमेटिक हो, ठीक है। और अब पेशेंट जो है वो अगर एसिम्टोमेटिक है, ठीक है, या हमारे पास हम लोग surgery नहीं करवाना चाह रहे हैं ना, तो हम लोग कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट यूज़ करते हैं। कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट में हम क्या करते हैं, एक तो हम लोग क्या करते हैं कि रूटीन चेकअप कराते हैं, ठीक है, इन्वेस्टिगेशंस करते हैं, पेशेंट का आर एफ टी कर ले होते हैं, बोन मैरो जो होते हैं वो बोन मिनरल डेंसिटी देख रहे होते हैं कि बोन की डिस्ट्रक्शन तो नहीं हो रही हैं, ठीक है। फिर इसके बाद जो है वो आप इमीडिएट केयर भी करते हो जिसमें आप कैल्सिटोनिन, बिसफॉस्फोनेट, ठीक है, वगैरह दे रहे होते हो, ठीक है, और इसके अलावा आईवी नॉर्मल सलाइन वगैरह, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास सीना कैल्सेट होता है। सीमा सीना कैल्सेट जो होता है ना, कैल्सीमाइमेटिक एजेंट होता है, ठीक है, जो क्या करता है आपकी कैल्शियम की सेंसिटिविटी टुवर्ड इट्स रिसेप्टर जो होता है वो ज़्यादा करवा देता है। अल्टीमेटली हमारे पास पीटीएच का लेवल जो होता है वो रिड्यूस्ड हो जाता है, ठीक है। That's it, we are done with the hyperparathyroidism. आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर।